Sir, please.
Okay. Friends, in these two minutes, मैं चाहूंगा कि मेरे अंदर विचारों की मूलधारा के कुछ अंश आपसे साझे करूं। मेरी सोच है कि ऐसी कन्वेंशन में हमारा ज्यादा समय दीर्घकालीन समाधान की तरफ होना चाहिए। शॉर्ट टर्म मेजर्स, ये सिर्फ सेबर रैटलिंग से जो इतनी घनिष्ठ समस्याएं हल नहीं होती। जब मैं कहता हूं कि हमारा दीर्घकालीन समाधान की तरफ ध्यान जाना चाहिए, तो सबसे पहले हमें ये डिफाइन करना है कि हमारी समस्या क्या है। What is the problem which is agitating all of us? दोस्तों, हमारी समस्या है डिवीजन, बंटवारा। बंटवारा दो भाइयों में हो, दो पड़ोसियों में हो, दो देशों में हो। अगर ये बंटवारा हमें हर्ट कर रहा है, ये विवाद पैदा कर रहा है, ये युद्ध पैदा कर रहा है, तो युद्ध को की स्थिति को संभालना तो एक साइड ऑब्जेक्टिव होगा, but how do we address the division? उसके लिए एक जो objective, rational objective which I think we should all try to achieve is समृद्धि और सुरक्षा का वातावरण कायम करना। कुछ साथी कहते हैं the nation has not yet defined its objectives for defense. ये अज्ञानता के कारण ऐसा हम कुछ सोचते हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि नाइनटीन नाइंटी फाइव में पार्लियामेंट में यह घोषित किया गया कि हमारे देश की जो सेनाएं हैं उनका ऑब्जेक्टिव क्या है। उनके चार ऑब्जेक्टिव उन्होंने निश्चित किए। राव साहब प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने डिक्लेयर किया था ये। उन्होंने कहा, पहला है हमारा टेरिटोरियल इंटेग्रिटी, हमारी सुरक्षित सीमाएं, ग्राउंड, सी, एयर। दूसरा है हमारा इंटरनल स्टेबिलिटी, ये पूरी सिक्योरिटी स्ट्रक्चर का मुद्दा है। तीसरा है हमारे पड़ोसियों के देशों में, हमारे पड़ोस देशों में हमारी योग्यता कि हम वहां इन्फ्लुएंस कर, कर सकें, so that we are capable of exercising influence in our neighboring states which are to the interest of the country. Now this tells everything. And the finally it says we should have the capability of outside the country contingency plans for international and regional tasks. Now ये सब ऑब्जेक्टिव जब हमारे सामने हैं तो हमें कैसे इस समस्या का समाधान करना है। साथियों, कोई भी टोटली ब्लैक और टोटली व्हाइट नहीं। जिनसे हमारा बंटवारा हुआ है उनमें भी काफी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जो मॉडरेट हैं, जो हमारे साथ मिलकर बैठ के समस्या का समाधान करना चाहते हैं और हमारे में बीच में है। तो इसलिए हमारी जो स्ट्रेटजी मैं सजेस्ट करना चाहता हूं, it should be carrot and stick, carrot and stick strategy. वो कैरेट, वो गाजर कितनी पैलेटेबल हो, कितनी सुंदर हम बनाएं, कितनी उसमें सब कुछ डालें कि वो उनका दिल छीने, जो मॉडरेट हैं, जो फेंस सिटर्स हैं। और वो डंडा जो वो कितना मजबूत हो कि सिर्फ पड़ोसी देश ही नहीं, अमेरिका भी हमसे धचकाए कि नहीं, हिंदुस्तान के इन्फ्लुएंस ऑफ रीजन में हम नहीं जाना है। ओके, अंत में लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं संत गोस्वामी के शब्दों से अंत करना चाहता हूं कि उन्होंने क्या सोचा था कि देश की जो सुरक्षा नीति है वो क्या होना चाहिए थी। उन्होंने कहा था, कवच अभेद विप्र गुरु पूजा, कवच अभेद विप्र गुरु पूजा, यही सब विजय उपाय न दूजा। कवच mail symbolizes security of our borders, powerful military system. Vipra, traditions, our values. Guru, our training or our system, effectiveness. यही सब विजय उपाय न दूजा। यही, these are the essential elements of victory. Thank you, ladies and gentlemen.